नमस्कार, आप देख रहे हैं big fight live और आपके साथ में विजेंद्र सोलंकी। दरअसल धक धक जिनके दिलों की धड़कनें बढ़ चुकी हैं और जो धक धक इसकी जिन जिन की हो रही है वो दरअसल यही तमाम चेहरे हैं। बारह सीटों के वो प्रत्याशी जिनके लिए जिनको जितनी जोर आजमाइश करनी है वो कल शाम पांच बजे तक ही करनी है, उसके बाद प्रचार का शोर पहले चरण के लिए थम जाएगा। लेकिन सवाल यह है कि बीजेपी ने कितना जोर लगाया है, सवाल यह है कि बीजेपी के दिग्गज नेताओं ने कितना जोर लगाया और उसके मुकाबले कांग्रेस के दिग्गजों ने कितनी बार राजस्थान के दौरे किए हैं, या कहें कि इंडी गठबंधन के तहत दौरे हुए हैं। एक आंकड़ा आपको बताते हैं, कांग्रेस के दिग्गजों का अब तक राजस्थान में जो प्रचार हुआ उसमें rahul gandhi सिर्फ एक बार आए, दो सभाएं की, उसके बाद नजर नहीं आए। priyanka gandhi ने तीन सभाएं की, एक रोड शो किया। कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने अपने इन प्रत्याशियों के लिए दो सभाएं की हैं और sonia gandhi ने जयपुर में एक सभा किया, कहें कि घोषणा पत्र को जारी करने आई, उसी को हम काउंट कर रहे हैं। जबकि बीजेपी की तरफ से प्रधानमंत्री मोदी खुद पांच सभा और एक रोड शो कर चुके हैं पहले दौर के लिए। इक्कीस अप्रैल को फिर आ रहे हैं। amit shah दो दौरे कर चुके हैं, उस दौरान दो सभाएं की हैं, दो रोड शो किए हैं। नड्डा दो सभाएं करते हुए दिखाई दिए हैं और योगी ने तीन सभाएं की। उसके अलावा आप राजनाथ सिंह को काउंट कीजिए, निर्मला सीतारमण को काउंट कीजिए, बाकी नेताओं को काउंट कीजिए, वो लगातार दौरे कर रहे हैं। तो सवाल यह है कि मुकाबला जो इनके बीच में दिख रहा है और इनको मजबूत करने के लिए जो राष्ट्रीय स्तर के नेता राजस्थान की जमीन पर आए, पहले चरण में कौन किस पर भारी पड़ा और ये जो धक-धक दिल की धड़कनें हो रही हैं, ये किसकी इस वक्त ज्यादा तेजी से सुनाई दे रही है, आज बात इसी मुद्दे पर। तो देखिए, दोनों ही पार्टियों की तरफ से जोर आजमाइश की गई, लेकिन सवाल यह कि क्या वाकई में दोनों ही पार्टियों ने और दोनों ही पार्टियों के नेताओं ने अपना मैक्सिमम देने की कोशिश की जीतने के लिए। इस मुद्दे पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं बीजेपी प्रवक्ता डॉक्टर अपूर्वा सिंह जी, हमारे साथ मौजूद हैं कांग्रेस प्रवक्ता राजकुमार शर्मा जी और राजनीतिक विश्लेषक एकलव्य सिंह जी। शुरुआत करना चाहेंगे राजकुमार शर्मा जी आपके साथ। जरा बताइए, क्या वाकई में आपको लगता है कि कांग्रेस के टॉप लीडरशिप ने उतनी कोशिश की जितनी करनी चाहिए थी?
बिल्कुल विजेंद्र जी, हमारे कांग्रेस पार्टी के तमाम राष्ट्रीय नेताओं ने, लोकल लीडर्स ने, सबने जो हमारा प्रथम चरण का चुनाव है, जो इसका प्रचार कल शाम को पाँच बजे बंद हो जाएगा, शानदार तैयारी की है, शानदार हमारी तैयारियां हैं। हमारे जितने भी उम्मीदवार हैं उन्होंने अपनी पूरी बूथ कमेटियां बना ली है, पर्चियां हमारी सारी बढ़ चुकी है।
जी
हमारा मतदाता को लुभाने के लिए, मतदाता को टच करने के लिए हमारे कांग्रेस पार्टी का तमाम छोटा बड़ा कार्यकर्ता उनके घर तक पहुंच चुका, उनकी दहलीज तक पहुंच चुका है। और भारतीय जनता,
सर, छोटे कार्यकर्ता नहीं है मेरी नजर में तो खैर कार्यकर्ता कार्यकर्ता ही होते हैं, छोटे बड़े नहीं होते, लेकिन आपके जो बड़े कार्यकर्ता हैं, जो बड़े नेता हैं, वो बहुत ज्यादा दिखाई नहीं दिए। अब ये कह रहे हैं कि rahul gandhi बस एक बार राजस्थान की जमीन को टच करके चले जाएं तो बारह सीटों पर माहौल बन गया।
देखिए, rahul gandhi जी को पूरा देश संभालना होता है क्योंकि वो देश के नेता हैं, युवा नेता हैं देश के। rahul gandhi राजस्थान आए, rahul gandhi के साथ हमारे खड़गे साहब, सोनिया जी, प्रियंका जी, अशोक गहलोत साहब, डोटासरा जी, रणधावा जी, पायलट साहब, तमाम नेता, तमाम नेता अपने अपने इलाकों में दौरे कर रहे हैं।
जी
राजस्थान की 25 की 25 सीटें जीतने के लिए हमारी पूरी कमर कस के तैयारी है।
ठीक है, मतलब आप ये कह रहे हैं कि भाई, ये कह रहे हैं कि जो आपके लोकल प्रत्याशी हैं यहाँ के, उन्होंने हाथ जोड़कर कहा कि साहब दिल्ली से मत भेजिए, यहाँ के नेताओं के दौरे करा लीजिए, उसी से बेड़ा पार होगा, दिल्ली से ना भेजिएगा। आप ये कह रहे हैं?
ये आप कह रहे हैं विजेंद्र जी, मैं नहीं कह रहा। मैं कह रहा हूं हमारे कांग्रेस के आला नेता, कांग्रेस के लोकल नेता, तमाम लोग कमर कमर कस के तैयार खड़े हैं और भारतीय जनता पार्टी को शिकस्त देने के लिए, भारतीय जनता पार्टी का घमंड तोड़ने के लिए, घुटने टिकवाने के लिए हमारी तैयारियां पूरी है।
अरे सर दौरे बता रहा हूं भाई, rahul gandhi सिर्फ एक दौरा कर रहे हैं, sonia gandhi सिर्फ एक दौरा कर रही हैं, मल्लिकार्जुन खड़गे सिर्फ दो दौरे कर रहे हैं, प्रियंका गांधी तीन दौरे कर रही हैं। मैं आपकी बता रहा हूं सर पार्टी की। जी सर, नेता नहीं आ रहे हैं आपके, मैं आपके नेताओं का ही रिपोर्ट कार्ड दे रहा हूं। rahul gandhi एक ही बार आए हैं बस। मैं यही तो पूछ रहा हूं भाई आपसे, क्या एक बार आना और बारह सीटों पर माहौल बना जाना, यही हो रहा है?
विजेंद्र जी, आप कंपेयर करना चाहते हैं डरी हुई भारतीय जनता पार्टी से, तो भारतीय जनता पार्टी तो खुद डरी हुई है, इसलिए बार बार उनके प्रधानमंत्री, उनके गृह मंत्री, उनके आला नेता आ रहे हैं बार बार, लेकिन हमारे नेता कोई डरे हुए नहीं है।
जी जी ठीक है, राजकुमार शर्मा जी बताइए, दो हज़ार चौदह में दो हज़ार चौदह में कांग्रेस की पच्चीस में से कितनी सीटें आई?
हम लोग भारतीय जनता पार्टी के घुटना टिकवाने तैयार हैं। मैं जानता हूं 2014 में सीटें नहीं आई थी, 2019 में नहीं आई थी, लेकिन इस बार भारतीय जनता पार्टी की झोली में 25 की 25 सीटें नहीं आएगी।
ठीक है, दो हज़ार उन्नीस में कितनी आई सर?
इसका मैं दावा First india के चैनल पे ठोक ठोक के कर रहा हूं।
जी ठीक है सर, अगले सवाल मेरा आपसे है, क्योंकि एक तरफ तो कांग्रेस के नेता दौरे नहीं कर रहे हैं, अब मेरा सवाल यह कि हो सकता है भाई पार्टी अंदर से इतनी मजबूत हो कि बड़े लीडर्स बाकी जगह जोर आजमाइश कर रहे हों, लेकिन इन सबके बीच में सीकर में आप गठबंधन कर देते हैं, बांसवाड़ा डूंगरपुर में जानबूझकर जब अगला भाव नहीं दे रहा होता है तो आप जाकर कहते हैं कि चलिए हम ही अपना पर्चा वापस ले लेते हैं। इसके अलावा और भी सीटों पर यह सब किया गया, जैसे सबसे महत्वपूर्ण जाट लैंड के अंदर आपने एक तरीके से समझौता किया है, तो एक तरफ तो आप समझौता कर रहे हैं, दूसरी तरफ आपके लीडर आ नहीं रहे हैं। जो ये धक-धक है प्रत्याशियों की, इसलिए तो नहीं बढ़ रही है कि ऊपर से सपोर्ट नहीं मिल रहा है।
देखिए, आपने जो बड़े लीडर की बात करी, आपने rahul gandhi जी की बात करी विजेंद्र जी, अब उसमें क्या है, भले ही वो एक बार आए हों, परंतु आपने देखा होगा कि अभी उनकी उन्होंने एक मंच से एक स्टेटमेंट दिया जिसकी कि अब रील बना के पूरे राजस्थान में ज़रूर वायरल की जा रही है, जिसमें वो कहते हैं कि वो सारे गरीब परिवारों के घर में एक अकाउंट में एक लाख रुपए डाल के और इस देश से गरीबी को खटाखट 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 हटा देंगे एक ही झटके में।
जी जी। ठीक
परंतु देखिए कि जो चुनाव होता है वो स्पेशली लोकसभा चुनाव जो होता है वो नेशनल इश्यूज पे लड़ा जाता है, और उसमें जब आप गरीबी के कॉन्टेक्स्ट में देखेंगे तो गरीबी खटाखट नहीं हटती है, गरीबी तब हटती है जब 50 करोड़ जनधन अकाउंट खोले जाते हैं, जब 10 करोड़ मुफ्त गैस कनेक्शन दिए जाते हैं, जब 12 करोड़ शौचालय बनाए जाते हैं, जब 14 करोड़ घरों में नल से जल पहुंचाया जाता है, जब 4 करोड़ गरीब परिवारों को पक्के घर दिए जाते हैं।
जी जी।
दूसरी तरीके से जो गरीब गरीबी दूर होती है वो रोज।
नहीं, लेकिन एकलव्य जी मुझे ये भी तो बताइए ना भाई, इसके साथ अगर इतना कुछ है तो हम अभी बिलो पावर्टी लाइन का जो हंगर इंडेक्स है उसमें देश कहां पर है इस वक्त इंटरनेशनल?
सर ये जो गरीबी का जो एक ये आ, आप हंगर इंडेक्स की बात कर रहे हैं, ये हंगर इंडेक्स किसने बनाया है?
अरे सर मैं तब कह रहा हूं जब कहा जा रहा है कि 80 करोड़ लोगों को अभी पांच साल और मुफ्त राशन दिया जाएगा, तो अमीरों को तो नहीं दिया जा रहा होगा सर, अमीरों को नहीं दिया जा रहा ना सर।
कौन सी अस्सी करोड़ अस्सी करोड़ लोगों का इस ये एक बड़ी इंपॉर्टेंट और अच्छी इशू आपने रेज करी है कि 80 करोड़ लोगों को मुफ्त राशन क्यों दिया जाता है। 80 करोड़ लोगों को मुफ्त राशन इसलिए नहीं दिया जाता है कि उनके पास खाने के लिए पैसे नहीं है, वो इसलिए दिया जाता है ताकि ये पिछली सरकारों में भी आप देखिए, पिछली सरकारों में क्या एटीट्यूड था कि एमएसपी पे जो सरकार क्रॉप्स बाय करती है वो पड़े पड़े गोडाउन्स में सड़ती थी, और सड़ने की जगह अगर वो लोगों को दे दी जा रही हैं तो उससे उनके पास एक एक्स्ट्रा अमाउंट बचता है जिसको कि वो अपने विकास में खर्च कर सकते हैं।
जी
तो इस इसका मतलब ये कतई नहीं है कि लोगों के पास खाने के पैसे नहीं है और गरीब हैं इसलिए उनको मुफ्त राशन दिया जा रहा है।
जी ऐसा नहीं है।
और दू, दूसरा मैं आपको बताऊं, दू,
अच्छा, उसके बाद बताइए देश भर के अंदर इस वक्त गरीबी रेखा से नीचे कितने लोग?
गरीबी रेखा से ए, आ, कितने लोग हैं इसका जो डेटा है वो अभी तक तो किसी ने पब्लिश किया नहीं है, लेकिन ये जरूर है।
सर डेटा तो जनगणना का ही नहीं हुआ, जो जनगणना का डेटा 2011 में आना चाहिए था वो भी अभी तक नहीं आया सर, कैसे पता चलेगा?
नहीं, लेकिन क्रेडिबल एजेंसीज ने विजेंद्र जी ये तो बताया, क्रेडिबल एजेंसीज ने ये तो बताया है ना विजेंद्र जी कि 25 करोड़ लोगों को गरीबी रेखा से ऊपर लाया गया है।
ठीक है जी जी।
इसके अलावा दूसरी चीज मैं आपको बताऊं, दूसरी आपको यह भी एनालाइज करना होगा कि गरीबी कैसे हटती है। दूसरी तरह से हटती है जब रोजगार बनता है।
तो मेरा सवाल यह है कि भाई अगर घर घर तक सारी चीजें पहुंच रही हैं तो फिर इतने रैपिडली दौरे क्यों हैं बीजेपी के?
दौरे तो करने ही चाहिए। अगर आप अगर ये तो बीजेपी की बहुत बड़ी स्ट्रेंथ है।
वहां मेहनत करें ना जहां कमजोर लग रहे हो भाई, अगर इतने मजबूत हैं तो जहां साउथ में जैसे मानिए, हालांकि प्रधानमंत्री मोदी लगातार साउथ के दौरे कर रहे हैं और बैक टू बैक दौरे कर रहे हैं, तो जहां आप अपने संगठन को कमजोर मानते हैं, जहां संगठन नहीं है, फिर वहां लगाइए आप पूरे मेहनत को, फिर राजस्थान क्यों?
हाँ, तो इसका इसका एक दूसरा नजरिया ये भी तो हो सकता है ना विजेंद्र जी कि अगर आप जहां पे ऑलरेडी स्ट्रांग हो और अगर वहां पे आप ढीले पड़ जाओगे तो, और अगर वहां पे कुछ ऐसी तैसी हो गई तो फिर कहेंगे कि यहाँ पे कंप्लेसेंट हो गए थे इसलिए हार गए।
ठीक है अपूर्वा जी, मुझे लग रहा है कि सही तरीके से बता पाएंगी। अपूर्वा जी जरा बताइए भाई, इतने दौरे हो गए प्रधानमंत्री के हो गए, और जयपुर की तो किस्मत इतनी अच्छी है कि छह महीने में दो बार प्रधानमंत्री रोड शो कर चुके हैं, एक बार गृहमंत्री amit shah road show road show कर चुके हैं। अगर यहां मजबूत है तो और मजबूत करने के लिए आ रहे हैं, या इस बार कुछ रिपोर्ट अलग तरीके की मिल रही है कि भाई और जोर लगाइए, धक धक बढ़ रही है?
देखिए विजेंद्र जी, राजस्थान के अंदर जो लड़ाई है वो सीटों के हार जीत की है ही नहीं। यहाँ पे जो लड़ाई है वो केवल मार्जिन की है कि कितनी सीटें हम पाँच लाख से ऊपर निकालते हैं और कितनी सीटें हमारी पाँच लाख के नीचे जाती हैं। बाकी पच्चीस के पच्चीस कमल खिलने वाले हैं, ये निश्चित है। जहाँ तक बात रही कि अभी इन्होंने बात कही कि साहब हम तो पच्चीस की पच्चीस सीटें जीतने वाले हैं इस बार कांग्रेस ने, तो एक शायरी में कहती हूँ कि हम भी जानते हैं जन्नत की हकीकत, पर दिल बहलाने को गालिब ख्याल अच्छा है। कांग्रेस की हिम्मत तो देखिए, इनके इनको प्रत्याशी नहीं मिले तब भी इनके अंदर ये कॉन्फिडेंस बोल रहा है, इनके बड़े नेता राजस्थान आने को तैयार नहीं है तब भी ये कॉन्फिडेंस बोल रहा है, इनके नेता जब सभाओं में आते हैं कुर्सियां खाली रहती हैं, आधी सभा छोड़ के इनके बड़े बड़े नेता आला कमान यहाँ से भाग जाते हैं तब भी इनका ये कॉन्फिडेंस बोल रहा है।
जी नहीं, कॉन्फिडेंस तो मैम आपका भी बराबर है भाई, कॉन्फिडेंस तो आपका भी बराबर है।
तो इनको ये जानना चाहिए कि कॉन्फिडेंस है या ओवर कॉन्फिडेंस है। There is a very thin line Vijendra ji, बहुत पतली लाइन होती है।
सुनिए ना मैम, आपके एक नेता कहते हैं, आपके नेताओं की बताता हूं, आपके एक नेता कहते हैं कि भाई मेरी गलती की सजा प्रधानमंत्री मोदी को मत देना, मुझसे कोई गलती रह गई हो तो माफ कर देना। आपके एक नेता दो दिन यहां कल ही कह रहे थे कि भाई देखिए सभा में कोई है ही नहीं, मैं क्या भाषण दूं यहां पर, वो छोड़ के चले जाते हैं सभा। इस पर भी दो, दो शब्द कहिए।
देखिए विजेंद्र जी, बात यह है कि यहाँ की जनता ने जब भी लोकसभा का चुनाव होता है वो प्राइम मिनिस्टर के चेहरे को देख करके होता है, उनके चुनाव के लिए होता है। हमारे आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने पिछले दस साल में डिलीवर करके दिखाया है। यहाँ की जनता को पता है कि कौन ऐसा व्यक्ति है जो हमारे दुख में, हमारे दर्द में, हमारे सुख में खड़ा मिलेगा। कांग्रेस ने दस साल में क्या करके दिखाया? कुछ नहीं करके दिखाया विरोध के अलावा। आप मान के चलिए कि जो इंडिया अलायंस है ना वो अपने अंत की ओर है और भारतीय जनता पार्टी जो है वो अपने दिगंत की ओर है।
नहीं मैम, मैंने आपसे सवाल ये किया कि भाई आप जो कह रहे हैं कि उनके नेता ये कर रहे हैं, आपके एक नेता ने कहा ना कि भाई मेरी गलती की सजा मत दीजिएगा प्रधानमंत्री मोदी को। आपके एक नेता ने कल कहा ना कि सभा में तो लोग ही नहीं है, मैं क्या करूं यहां भाषण देकर, वो चले जाते हैं छोड़कर।
देखिए, एक दो जो चीजें हैं अगर आप उसी के ऊपर अपने उसको आधारित रखेंगे तो मुझे लगता है कि नहीं, तो मुझे लगता है आप किसी प्रॉपर उस पर नहीं निकल पाएंगे।
मैम दोनों बड़े नेता हैं, एक राजस्थान में मंत्री हैं और एक केंद्र में मंत्री हैं।
मगर आप वो फुटेज, आप वो कवरेजेस भी तो दिखाइए जिसके अंदर
मैम एक राजस्थान में मंत्री एक केंद्र में मंत्री हैं।
और एक तो वही नेता है जो प्रधानमंत्री जी के साथ कल कल कार के अंदर हाथ हिला रहे थे दो के अंदर
कुर्सियां खाली पड़ी है कांग्रेस की, जिसके अंदर आला कमान आकर के वहां पे भाषण नहीं दे रहे। चाह रहे हैं। आप वो भी तो
जी
आपके स्टार प्रचारक हैं राजस्थान के।
दिखाइए कि कांग्रेस के आला कमान यहाँ आना नहीं चाह रहे हैं, प्रत्याशी इनको मिल नहीं रहे हैं, जहां पर ये अलायंस में खड़े होते हैं वहां पे लोग, हमें घमंड नहीं है, ये जनता का विश्वास है जो हमारे थ्रू बोलता है।
अपूर्वा जी, इतना घमंड ठीक नहीं है। 400 सीटों से पार हमारी भी थी एक जमाने में, तब भी हम आपके सांसदों का सम्मान करते थे, तब भी राजस्थान के, हिंदुस्तान के देवतुल्य मतदाताओं का सम्मान करते थे, सभी पॉलिटिकल पार्टियों का सम्मान करते थे।
हम जनता की आंखों में वो आशा देखते हैं, हम जनता की आंखों में वो विश्वास देखते हैं जो हमने डिलीवर किया है। घमंड नहीं है, घमंड तो आपका बोल रहा है जो विरोध करते हुए भी 2014 तक।
सरकारें आती जाती रहती है, सत्ताएं आती जाती रहती है।
विजेंद्र जी एक बात बताइए, आपने बिलो पॉवर्टी लाइन का यहाँ पे बहुत अच्छा क्वेश्चन किया, मैं सिर्फ इतना सा जानना चाहूंगी, ऐसी क्या मजबूरी थी कि 2014 तक 25 करोड़ लोग जो हैं वो उस गरीबी रेखा के नीचे अपना जीवन यापन कर रहे थे, और ऐसा क्या इन 10 वर्षों में हो गया कि 25 करोड़ लोग जो हैं वो केवल इन 10 वर्षों के अंदर बीपीएल से अबव पॉवर्टी लाइन आ गए?
जी।
ऐसा क्या हो गया?
मैम मैं कैसे कहूं भाई, मुझे नहीं नहीं चमत्कार नहीं हुआ मैम।
कोई चमत्कार नहीं हुआ, केवल एक, केवल एक मुझे लगता है भूमिपुत्र, केवल एक गरीब मां का बेटा जो है वो प्रधानमंत्री की कुर्सी पर जाकर के बैठा।
अपूर्वा जी, अपूर्वा जी, अपूर्वा जी, अपूर्वा जी, ठीक है मैम। भाई आप सेंसेक्स कराइए और फिर उनके आधिकारिक आंकड़ों को सामने रखिए, तब हम मान लेंगे कि आप जो कह रहे हैं सही है। मैडम सेंसेक्स नहीं हो रहा है, जनगणना हुई नहीं है, ये जो आंकड़े हैं वो किसी एजेंसी के हैं।
जनगणना देखिए, दो, 2011 में किसकी सरकार थी विजेंद्र जी?
अगर वो आप भारत सरकार के कह रहे हैं तो आप कहिए कि वो भारत सरकार के आंकड़े, मैं मान लूंगा।
2011 में किसकी सरकार थी केंद्र में?
मैं आपसे पूछ रहा हूं मैम कि वो भारत सरकार के आंकड़े हैं, आप कहिए भारत सरकार के अधिकारी का आंकड़े हैं, मैं मान लूंगा।
उस सरकार ने फैसला लिया था कि अगले 15 वर्षों तक ये नहीं होगी। ये हमारी सरकार का फैसला नहीं था, ये इन्हीं की सरकार का फैसला था, और हम तो तैयार हैं 2026 और 25 के अंदर तैयार हैं हम सेंसस कराने के लिए।
जी ठीक, ठीक है। राजकुमार शर्मा जी, भाई अभी तक आपके बड़े नेता, आपको मानना पड़ेगा कि बहुत ज्यादा राजस्थान पर फोकस नहीं किया। 12 घंटे मुश्किल से बचे हैं, 5 बजे के बाद आपके दिल्ली के नेता दिल्ली जाना ही पड़ेगा उनको, आ नहीं पाएंगे इन 12 सीटों पर। कल के कुछ दौरे हैं बड़े नेताओं के।
विजेंद्र जी, मैंने कहा कि हमारे जो राष्ट्रीय नेता हैं, चाहे राहुल जी हो, सोनिया जी हो, खड़गे साहब हो, प्रियंका जी हो, सबके दौरे जितना वो ठीक समझते थे, जितना हमारा राजस्थान का कैंडिडेट ठीक समझता था, जितना राजस्थान का हमारा जो संगठन है वो ठीक समझता था, उतने दौरे हमारे सब हो चुके हैं।
जी एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, आप ये कह रहे हैं, आप ये कह रहे हैं कि संगठन ने कहा कि साहब मत आइएगा, प्रत्याशी ने कहा कि मत आइएगा, आप ये कह रहे हैं?
आप निश्चित, ये कौन कह रहा नहीं आइएगा? मैंने कहा हमारे संगठन ने जितना ठीक समझा उतने हमारे दौरे हो चुके हैं।
मुझे लगता है इतना ओवर कॉन्फिडेंस इनका भी ठीक नहीं है विजेंद्र जी,
हमारे कार्यकर्ता सारे भारतीय जनता पार्टी का घमंड तोड़ने के
जी
कि इनके प्रत्याशी को इतना ओवर कॉन्फिडेंस है कि इनको आला कमान की जरूरत ही नहीं है, इन्होंने आला कमान को नकार दिया।
लिए तैयार है और भारतीय जनता पार्टी खुद डरी हुई है। विजेंद्र जी, बार बार प्रधानमंत्री को आना पड़ रहा है, बार बार गृह मंत्री जी को आना पड़ रहा है, बार बार इन बड़े बड़े नेताओं
नहीं, उसका कारण यह भी हो सकता है।
हम
को
नहीं राजकुमार जी,
इसलिए आ रहे हैं क्योंकि हम जनता के बीच जानना
राजस्थान आना पड़ रहा है।
राजकुमार जी
पूरी भारतीय जनता
चाहते हैं, हम
एक मिनट,
पार्टी, पूरी भारतीय जनता पार्टी के
इसलिए आ रहे हैं क्योंकि हमने उनको
ठीक है,
मुख्यमंत्री राजस्थान में डेरे डाले हुए, एक तरफ कह रहे हैं
डिलीवर किया है, हम इसलिए आ रहे हैं क्योंकि हम उनसे मुंह
अच्छा
पच्चीस बार
नहीं छुपाते आपके आला
राजकुमार जी, अपूर्वा जी
आएंगे।
कमान की तरह।
एक मिनट, राजकुमार जी कहीं ऐसा तो नहीं कि कांग्रेस ने कि रणनीति बनाई हो कि दिल्ली के जो बड़े नेता हैं उनके दौरे मिनिमम कराए जाएं? उसका कारण मैं समझाता हूं, कहीं इस रणनीति पर काम तो नहीं हो रहा कि जो प्रधानमंत्री बना मोदी बनाम विपक्ष का जो एक ट्रेंड चल रहा है उसमें हम लोकल लीडरशिप को, लोकल नेताओं को ही आगे रखें। ऐसा ना हो कि rahul gandhi 10 सभाएं कर जाएं तो 10 सभाओं का कंपैरिजन प्रधानमंत्री मोदी के साथ होने लगे और जो आपके प्रत्याशी हैं वो गौण होते नजर आए, ऐसा तो नहीं?
विजेंद्र जी, ऐसा कुछ नहीं है। मैं फिर कह रहा हूं बार बार कि भारतीय जनता पार्टी का घमंड इस बार राजस्थान के मतदाता, देवतुल्य मतदाता कांग्रेस पार्टी के कार्यकर्ताओं के सहयोग से, आशीर्वाद से तोड़ने वाले हैं।
जैसे 2023 में टूटा।
विजेंद्र जी एक मिनट, इनसे इन्होंने जब अपनी बात शुरू की थी राजकुमार जी ने,
राजकुमार जी, जैसे 2023 में टूटा वैसे
विजेंद्र जी, 2023 की जो बात आप कह रहे हैं ना, थोड़ी सी कमी हमारे परिवार में रह गई, वरना आज हम सत्ता में होते, आज हम सत्ता में होते, लेकिन निश्चिंत रहे, उस गलती से हमने सुधार किया है और 2024 के लोकसभा चुनाव के लिए हमारे तमाम छोटे बड़े नेता और कार्यकर्ता बेएकजुट हैं और भारतीय जनता पार्टी की कमर और घुटने तोड़ने के लिए तैयार बैठे हुए हैं।
जी। ठीक है, ठीक है एकलव्य जी, ठीक है एकलव्य जी, क्या यह भी एक रणनीति का हिस्सा हो सकता है कि भाई इस इस पूरे चुनाव के अंदर जितने टॉप लीडर मैक्सिमम कांग्रेस की तरफ से सभाएं करेंगे, वहां कंपैरिजन प्रत्याशी से हटकर मोदी बनाम उन नेताओं के बीच में होने लगेगा और वहां कांग्रेस को हो सकता है नुकसान हो, हालांकि तय तो जनता को करना है। एक रणनीति हो सकती है कि नहीं, हम मिनिमम दौरे करेंगे, प्रत्याशी के बनाम प्रत्याशी का ही मुकाबला रहने देंगे, वहीं से जीत सकते हैं।
देखिए विजेंद्र जी, अभी राजेंद्र जी ने कहा कि हमारे परिवार, Raj sorry I am so sorry, Rajkumar ji ने अभी कहा कि हमारे परिवार में कोई कमी रह गई।
राजकुमार जी,
अब ये समझना ज़रूरी है कि देश, पार्टी, सरकार, किसी का भी विकास परिवार का विकास करने से नहीं होता है। पिछले चुनाव में दो दो
सर परिवार का मतलब कांग्रेस है वहां, आप गांधी परिवार क्यों समझ रहे हैं?
लेकिन हो क्या रहा है ये भी तो समझना ज़रूरी है ना। 2019 में अपने बेटे को जोधपुर से तीन बार के मुख्यमंत्री ने चुनाव लड़ाया था, वहां पे वो अपने घर के बूथ से जीत नहीं सके तो इस बार जालोर से टिकट दिला दिया। वहां की क्या परिस्थितियां हैं वो भी सबको दिखाई दे रही हैं।
जी
तो ये समय, हाँ
तो सर ये कहीं लिखा थोड़ी ना है एकलव्य जी, भाई कहीं लिखा थोड़ी ना है, मैं इस देश की किसी भी लोकसभा सीट से अगर वो रिजर्व नहीं है तो मैं चुनाव लड़ सकता हूं।
सर, लिखा नहीं है, लिखा नहीं है, लिखा नहीं है, लेकिन फोकस फोकस किस पे करना जरूरी है कि विकास कैसे होता है।
फिर
मैंने आपको कुछ स्कीम्स के बारे में बताया, उसके अलावा विकास कैसे होता है, रोजगार क्रिएट करने से। रोजगार कैसे क्रिएट होता है कि देश में अस्सी अस्सी हजार किलोमीटर के नेशनल हाईवेज बने, मोबाइल मैन्युफैक्चरिंग में भारत नंबर दो बने वर्ल्ड में, ऑटोमोबाइल मैन्युफैक्चरिंग में नंबर तीन बने, डिजिटल पेमेंट्स में नंबर वन बने। ऐसे होता है विकास।
जी
विकास ऐसे नहीं होता है कि आप अपने परिवार के सदस्यों का विकास करते रहो।
जी अच्छा, अगर आप बुरा ना माने तो मैं इस प्रोग्राम में आपका भी बीजेपी प्रवक्ता लिखवाकर मैं दो पैनलिस्ट ले सकता हूं, कोई प्रॉब्लम नहीं है ऐसी, अगर आप कहेंगे तो।
नहीं, मुझे उसमें कोई आपत्ति नहीं है अगर आपके ऐसे विचार हों, बट मैंने फैक्चुअली कोई गलत डेटा दिया हो तो आप वो भी वो भी फरमा दें।
जी चलिए सर, आप मुझे बताइए, मुझे बताइए कि भाई कितने रोजगार सर्जन हुए हैं, आंकड़ा कोई सरकार ने पेश किया हो तो आप दे दीजिए।
आप आंकड़ा सरकार ने जो,
अगर बिलो पावर्टी लाइन कितने लोग चले गए, अधिकारी आंकड़ा सरकार ने पेश किया हो, भारत सरकार ने, तो आप दे दीजिए।
मैं आपको बताता हूं आधिकारिक आंकड़े का कैसे आकलन किया जा सकता है। 2014 से लेके और आज पिछले 10 वर्षों में ईपीएफओ करके एक ऑर्गेनाइजेशन होता है जिसको हम कहते हैं एम्प्लॉय, नहीं सुन तो लें सर, तो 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 ईपीएफओ में अगर करोड़ों नए अगर ईपीएफओ में नए करोड़ों अकाउंट्स खुले हैं तो इसका मतलब ये कंपनी ने किसके लिए अकाउंट खुलाए हैं?
ठीक है सर, पता है, पता है, जो भी रोजगार कर रहा होगा उसका ठीक है, एक पैसा कटता है।
उन्हीं लोगों के लिए अकाउंट खुलाए हैं ना जिन लोगों को एम्प्लॉय किया गया है, तो रोजगार कैसे नहीं बढ़ा है? अब इसमें मैं फैक्चुअली आपको क्या गलत बता रहा हूं या भाजपा का प्रवक्ता कैसे बन रहा हूं ये बता दें।
जी ठीक है सर, अब ये बताइए, आप ये कह रहे हैं देश भर के अंदर 25 करोड़ ईपीएफओ अकाउंट खुल गए नहीं, आप ये कह रहे हैं?
नहीं, मैंने 25 करोड़ अकाउंट खुलने के लिए नहीं कहा, मैंने कहा कई करोड़ अकाउंट खुले हैं। बात ये हो रही है ना कि रोजगार बना, क्रिएट हुआ है या नहीं हुआ है।
जी अपूर्वा जी, क्योंकि मेरे साथ प्रॉब्लम यह है कि मैम आधिकारिक आंकड़े मेरे पास तो नहीं है, आपके पास हो तो मुझे पता नहीं है और मुझे मिले भी नहीं है, लेकिन ये चुनाव क्या वाकई में आपको लग रहा है कि ये सारे मुद्दे गौण हैं जिन पर हम बात करें, चुनाव चेहरे के साथ ही लड़ा जा रहा है और वो चेहरा फिलहाल कमल से भी ऊपर प्रधानमंत्री मोदी का, और इसलिए वो लगातार उन सीटों पर फोकस करते नजर आए जहां बीजेपी उनको अपनी नजर में कमजोर नजर आई।
देखिए विजेंद्र जी, प्रत्येक चुनाव जो है वो एक चुनौती होता है, ये हमें मान के चलना चाहिए। और भाजपा की रणनीति यही है कि चाहे हम जीते हुए भी हों तो भी हम उस सीट को अपनी चुनौती मानकर चलते हैं और वहां पर हम अपना पूरा एड़ी चोटी का जोर लगाते हैं विकास की धारा मुख्य धारा तक वहां पे लोगों को ले जाने के लिए, उनके दुख दर्द को समझने के लिए और उनके निराकरण के लिए।
ठीक।
और इसी स्ट्रैटेजी के तहत हमारे जो जितने भी बिग लीडर्स हैं वो आते हैं, प्रत्याशियों के साथ में कैंपेनिंग करते हैं और इस घमंड में बिल्कुल नहीं रहते कि हमारे प्रत्याशी को किसी आला कमान की जरूरत नहीं है, जैसे कांग्रेस के अभी यहाँ के प्रवक्ता ने खड़े होकर के कहा। एक बात और राजकुमार जी ने कही जो मेरे को लगता है कि जो देवतुल्य जनता है और जो कार्यकर्ता है देवतुल्य, जो इनकी पार्टी में जुड़े हो चाहे हमारी के लिए जुड़ा हो, उन्होंने बहुत डेरोगेटरी वर्ड कहा, इन्होंने कहा कि हम उनको लुभाने जाते हैं। ये बहुत गलत बात है। अगर आप राजकुमार जी ये कहते हैं कि हम उनका दुख दर्द जानने जाते हैं, हम विकास की धारा में उनको जोड़ने जाते हैं, हम उन तक अपना सहयोग पहुंचाने जाते हैं, उनको मुख्य धारा में जोड़ने जाते हैं, तो मुझे अच्छा लगा होता है, चाहे वो आपके कार्यकर्ता है चाहे वो हमारे कार्यकर्ता है, कार्यकर्ता कार्यकर्ता होता है। मगर आपने कहा कि हम उनको लुभाने के लिए जाते हैं, तो मुझे लगता है कि आपको इसके लिए आपत्ति मुझे होनी चाहिए और आपको क्षमा भी मांगनी चाहिए।
ठीक है, ठीक है। राजकुमार शर्मा जी, भाई कांग्रेस में इंटरनल मंथन तो हो रहा होगा, मैं सवाल इसलिए कर रहा हूं क्योंकि 3 सीटों पर गठबंधन हो गया, 2 सीटें उनको दे दी गई जो 12 घंटे पहले तक बीजेपी में हुआ करते थे, 12 घंटे बाद वो कांग्रेस के हो गए। क्या कांग्रेस वाकई में इस वक्त उस स्थिति में आ रही है कि मुकाबला दिया जाए, और क्या टॉप लीडरशिप अभी भी पूरे तरीके से क्लियर है कि हमें मुकाबला कैसे करना है, किससे करना है, या कंफ्यूजन अभी भी बना हुआ है कि नहीं 24 नहीं हम 29 देखेंगे?
नहीं विजेंद्र जी, ऐसा कुछ नहीं है। कांग्रेस पार्टी के राजस्थान के नेताओं ने और दिल्ली के नेताओं ने बैठ के तय किया कि फलाना फलाना सीटों पे हमको कोलैबोरेशन में सीट रखनी है और फलाना सीट पे हमको अमुक नेताओं को चुनाव लड़ाना है। दोनों लोकल लीडर्स और नेशनल लीडर्स ने बैठ के तय किया। उसके बाद 25 के 25 सीटों में हमारे कांग्रेस पार्टी और समर्थित उम्मीदवार उतर चुके हैं।
जी, और ये कब तय हुआ? अंतिम वक्त में?
तो चुनाव की जो नॉमिनेशन की लास्ट डेट आएगी उससे पहले तो तय होगा। कुछ सीटें पहले घोषित कर दी जाती है, जहां कुछ कंफ्यूजन होता है, जहां कुछ कंफ्यूज होता है वो लास्ट में हो जाता है।
नहीं, मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि जब विड्रॉल की बात, सर सुनिए ना, बांसवाड़ा डूंगरपुर में, बांसवाड़ा डूंगरपुर में जब विड्रॉल की बात आ रही थी तो आपके प्रत्याशी गायब हो गए थे।
वो पार्टी के साथ नहीं थे और पार्टी के सिंबल पर चुनाव लड़ रहे हैं इस वक्त वो।
उन्होंने हमारी पार्टी का कहना नहीं माना, इसलिए उनको पार्टी के छह साल के लिए बाहर निकाल दिया पार्टी से।
वो पार्टी के सिंबल पर चुनाव लड़ रहे हैं सर।
अब वो टेक्निकली तो पार्टी के सिंबल पे चुनाव लड़ेंगे, लेकिन वहां कांग्रेस पार्टी का कार्यकर्ता नेता बाप को सपोर्ट कर रहा है।
ठीक है, कल किस किस नेता के दौरे हैं सर? कल कांग्रेस के, कल कांग्रेस के कौन कौन से बड़े नेताओं के दौरे हैं?
नहीं, मैंने कहा ना, छोटे बड़े तमाम नेता, छोटे बड़े तमाम नेता 25 की 25 सीटों पे लगातार अपनी अपनी डिमांड और अपनी अपनी सहूलियत के आधार पर प्रचार कर रहे हैं।
अपूर्वा जी, कुछ पता चला है कि बीजेपी के कौन कौन से बड़े नेता कल भी राजस्थान में हो सकते हैं पांच बजे से पहले?
जी देखिए, राष्ट्रीय स्तर पर अगर हम बात करें तो तमाम बड़े नेता यहाँ पर आएंगे, क्योंकि हमारे प्रस्तावित कार्यक्रम होते हैं तो जब कल आएंगे आपको तभी पता चलेगा। मगर आप ये मान के चलिए कि कम से कम 8 से 10 राजकीय और राष्ट्रीय नेता मिला करके कल हमारे यहाँ पे कैंपेनिंग में रहेंगे और जनता के बीच में जाएंगे और उनको विकास किस तरीके से होता है, राष्ट्रवाद क्या होता है और देश को मुख्य धारा से जोड़ना और विश्व बंधुत्व की भावना में जोड़ना क्या होता है वो कल बताएंगे।
जी ठीक जी, मतलब दस साल कम पड़े ऐसे कह रहे हैं?
10 साल में हमने परफॉर्म किया तभी तो 25 की 25 सीटें आई हैं विजेंद्र जी। और इस बार भी अगर कोई गणितीय समीकरण ऐसी होती ना कि हम 25 में से 26 जीत सकते तो इस बार हम 26 जीतते, मगर लिमिटेशन है मैथमेटिकल कैलकुलेशन की, हम 25 में से 25 ही जीत सकते हैं।
ठीक जी ठीक है जी ठीक है। एकलव्य जी शायद जी एकलव्य जी कुछ कहना चाह रहे हैं। एकलव्य जी
विजेंद्र जी, अभी आप जो 2029 की जो बात कर रहे थे उसके मतलब ऑन अ सीरियस नोट कि मुझे लगता है कि जो एक पॉलिटिक्स में जो साइकोलॉजिकल वॉरफेयर होता है उसको देखते हुए मोदी जी ने तीन तरह से सिर्फ ऑपोजिशन के साथ नहीं बल्कि अपने खुद के वोटर्स के साथ भी एक साइकोलॉजिकल स्ट्रैटेजी रखी है, जिसमें उनने तीन चीज़ें कही हैं। एक तो कि उनका विजन 2047 के लिए है, तो वो चाहते हैं कि लोग उसके उस विजन, विजन के साथ जुड़ें और मोदी जी को तब तक के लिए एम्पावर करें।
सैंतालीस तक के लिए।
बिल्कुल, मतलब एक सर बात वो नहीं है, एक लंबे टर्म के लिए मोदी जी को एम्पावर करने का मतलब है बीजेपी को एम्पावर करने का।
अभी मोदी जी की एज क्या है?
सेकंड पार्ट जो उन्होंने कहा है कि वो तीसरे कार्यकाल में जो बड़े फैसले करेंगे, अब बड़े फैसले से भी करने कहने का उनका मतलब यही है कि उनको एम्पावर करेंगे और लंबे टर्म देंगे तभी वो फैसले हो पाएंगे और कड़े कड़े तरीके से अगर लाएंगे।
ठीक जी, नहीं कड़े फैसले बताइए, एक दो तो बताइए किस तरीके से।
फॉर एग्जाम्पल मुझे लगता है कि आने वाले समय में जो, जो नेक्स्ट टर्म होगा, जो नेशनल जुडिशियल अपॉइंटमेंट्स कमीशन है, जिस जो पिछली बार नहीं हो पाया था किसी कारण से, मुझे लगता है कि उस पर ऑलरेडी एक नेशनल और उसी तरह से वन नेशन वन पोल।
जी जी ठीक ठीक है सर, शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। अपूर्वा जी और राजकुमार जी आपका भी शुक्रिया चर्चा में शामिल होने के लिए, क्योंकि कल शाम पांच बजे से प्रचार का शोर थम जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं है कि प्रत्याशी नजर नहीं आएगा, प्रत्याशी नजर आएगा, वो घर घर दस्तक देता हुआ, हाथ जोड़कर वोट मांगता हुआ नजर आएगा और बाकी जितने भी उस लोकसभा क्षेत्र से बाहर के लोग होंगे वो सब बाहर ही रह जाएंगे। इस प्रोग्राम में फिलहाल इतना ही, लेकिन आप बने रहिए First India News के साथ, क्योंकि खबरों का सिलसिला लगातार जारी है। नमस्कार।